स्वागत है आप सभी का Shiv DP learning channel पर। मेरा नाम है शिव कुमार यादव और आज मैं आप सभी को class twelfth UP board exam का जो practical exam होता है उसमें viva से क्वेश्चन किए जाते हैं। तो मैं chemistry के viva के क्वेश्चन के बारे में आज आपको बताने वाला हूं और यह इसका पहला वीडियो है। viva के क्वेश्चन बताने से पहले आप सभी को ये मैं बता दूं कि viva कहते किसे हैं या viva होता क्या है। तो देखिए, जिस दिन आपके chemistry का practical exam होगा आपको उस दिन में स्कूल में जाना होगा, ठीक है, या कॉलेज में जाना होगा। वहाँ पर जो है किसी दूसरे जगह से टीचर्स आए रहेंगे, वो आपसे कुछ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, जो आप practical file बनाए होंगे उससे रिलेटेड, या फिर कुछ अदर क्वेश्चन करेंगे। और इसी का मतलब क्वेश्चन करने के इसी तरीके को हम क्या बोलते हैं, viva बोलते हैं, ठीक है। तो viva में कैसे प्रश्न किए जाते हैं वो मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। बस आप इतना तैयार कर लीजिए, मेरे वीडियो द्वारा जो मिल, मिल रहा है आपको viva में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। सबसे पहला टॉपिक आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का क्लियर करिए, ठीक है। आपसे जो है एग्जामिनर जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा। ज़्यादातर जिस मतलब कि तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पूछेगा, मैंने वहाँ यहाँ पर लिख दिया है, मतलब chromium, copper, silver, gold, palladium, इसी से सवाल उठता है। इससे क्यों पूछेगा? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के अपवाद हैं और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के अपवाद से ही ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, रट लीजिए, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, four S one और थ्री डी टेन, ठीक है। इसे इस तरह से भी लिख सकते हो, पहले में दो इलेक्ट्रॉन है तो दो, और दूसरे कोष में यहाँ पर आपका सिक्स रहेगा, सॉरी, ठीक है, छः दो कितना हो जाएगा आठ, और तीसरे में आपका देखिए छः दो आठ, और ये भी तीसरे कोष का ही है, तो आठ और दस कितना हो जाएगा अठारह, और चौथे कोष में एक। ऐसे क्रोमियम का one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one और five D three D five, ठीक है, ये क्रोमियम का होता है। इसको बोरबरी में कन्वर्ट करने पर ये आएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आगे वाले मतलब तत्वों का जो मैंने है आ, केवल बोरबरी का लिखा है, बाहु का नहीं लिखा है। तो आप कहेंगे सर इसको आप बाहु में कैसे कन्वर्ट करें? देखिए दो है तो वन एस टू लिखा जाएगा, आठ है तो two S two two P six लिखा जाएगा, अठारह है तो three S two three P six three D ten, ध्यान दीजिए three S two three P six three D ten, three क्यों? क्योंकि तीसरे में आ रहा है। अब ये चौथे का है तो four S two four P six four D ten, ठीक है, four S two four P six four D ten यहाँ लिख देना। इसके लिए क्या लिखोगे, वन एस टू, इसके लिए two S two two P six, इसके लिए three S two three P six three D ten, ठीक है। इसके लिए आप क्या लिखोगे, four S two four P six four D ten, ठीक है, और इसके लिए आप फाइव एस वन लिखेंगे, ठीक है। अब बात करें गोल्ड की, तो यहाँ वन एस टू लिख देना, यहाँ one S two S two two P six, three S two three P six three D ten, यहाँ पर बत्तीस ठो है तो four S two four four P six, four D ten और फोर एफ फोर्टीन, इतना लिखना है। और इसमें क्या लिखोगे, five S two, five P six, five D ten, ठीक है, और यहाँ पर आपका सिक्स एक्स वन, ठीक। इसलिए इतने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप याद कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद जो क्वेश्चन किया जाएगा आपको सबसे ज़्यादा वो तुल्यांकी भार से रिलेटेड होगा। अम्ल का तुल्यांकी भार आपसे पूछेंगे, क्षार का तुल्यांकी भार पूछेंगे। फार्मूला क्या होता है, अम्ल का तुल्यांकी भार बराबर अणुभार बटा क्षारकता, क्षार का तुल्यांकी भार बराबर अणुभार बटे अम्लीयता। तो क्षारकता क्या है, अम्ल में जितने हाइड्रोजन परमाणु टूटते हैं, ठीक है, वो, और अम्लीयता क्या है, क्षार में जितने OH निकलते हैं वो, ठीक है। अब जैसे ये अम्ल है S C L, H N O three, S two S O four, S C H two C O three, S C double O S, ठीक है, इनकी तुल्यांकी भार को निकालना है तो एच सी एल का अणुभार ऊपर रख दीजिए, क्लोरीन का पैंतीस दशमलव पाँच, इसका कितना हो जाएगा एक, तो छत्तीस दशमलव पाँच ऊपर रख दीजिए। क्षारकता कितने हाइड्रोजन इसमें, एक, तो जाहिर सी बात है एक रखेंगे छत्तीस दशमलव पाँच आएगा इसका। इस तरह से इसका अणुभार जोड़ करके एक इसमें क्षारकता आएगी, इसका अणुभार जोड़ करके इसमें दो क्षारकता आएगी, ठीक है, इसका अणुभार जोड़कर इसमें तीन दो क्षारकता आएगी, और इसमें केवल ये हाइड्रोजन निकल, निकलता है इसलिए एक क्षारकता इसकी होगी। क्षार के लिए क्या करना है, इसका पूरा अणुभार जैसे सोडियम का तेईस, हाइड्रोजन का एक, ऑक्सीजन का सोलह जोड़ देंगे तो अट्ठावन आएगा, ऊपर रख दीजिए, और एक ओ एच निकलता तो एक से भाग देंगे तो अट्ठावन उत्तर आएगा। ऐसे इसका जोड़कर एक से भाग दे दीजिए, इसका जोड़कर दो से, क्योंकि यहाँ पर दो ओ एच है, इसका जोड़कर आप दो से भाग दीजिए क्योंकि यहाँ पर भी कितने हैं, दो ओ एच हैं। तो ऐसे और वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।